Hello दोस्तों दोस्तों आठ फरवरी का जो दोस्तों व्हाट्सएप का अकाउंट सभी लोगों का बंद होने वाला था, वो दोस्तों डेट को बढ़ा दिया गया है। पंद्रह दोस्तों मई कर दिया गया है। पंद्रह मई को दोस्तों सभी लोगों का अकाउंट व्हाट्सएप से रिमूव हो जाएगा। चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको अपना अकाउंट चेक करना बताएंगे। दोस्तों हम लोगों का अकाउंट कब रिमूव होगा, कब हटेगा व्हाट्सएप से। चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन प्रेस करके और नोटिफिकेशन कर लें। इंस्टाग्राम पे हमें फॉलो नहीं किए हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन जाके वहाँ से फॉलो कर लें, ताकि दोस्तों हम सभी लोगों का सपोर्ट कर सकें और दोस्तों गरीबों की मदद हो सके। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं हमारा अकाउंट कब व्हाट्सएप से हटेगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों आ गया हूं मैं अपने फ़ोन के होम स्क्रीन पर। दोस्तों मैं आपको बताऊंगा कि दोस्तों आ, आप अपना व्हाट्सएप अकाउंट कैसे चेक करेंगे कि दोस्तों आपका whatsapp acount kab band hoga, कब रिमूव होगा, डिलीट होगा, जो भी दोस्तों। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले आपको जाना होगा अपने व्हाट्सएप में। दोस्तों जो मैं आपको बता रहा हूँ वो स्टेप को आप फॉलो करते जाइएगा। व्हाट्सएप में जाने के बाद दोस्तों आपको थ्री डॉट की लाइन मिलेगी, आपको वहाँ पर क्लिक कर देना होगा। वहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको नीचे एक सेटिंग का ऑप्शन मिलेगा, आपको वहाँ पर क्लिक करना है। वहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों then नीचे आपको एक हेल्प का ऑप्शन मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना होगा। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों सबसे ऊपर आपको हेल्प सेंटर का ऑप्शन मिलेगा, आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको एक वेबसाइट व्हाट्सएप की ओपन होगी, उसमें दोस्तों आपको बहुत सारे नीचे ऑप्शन मिलेंगे। तो दोस्तों आप बहुत सारे ऑप्शन मिलेंगे। तो दोस्तों ये जो ऑप्शन है आप बाद में पढ़ लीजिएगा, मगर दोस्तों मैं आपको बताऊंगा कि आपका अकाउंट कब बंद होगा। तो आपको दोस्तों यहाँ पर टेम्परेरी बैनेड पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों अबाउट टेम्परेरी बैनेड अकाउंट यहाँ पर एक ऑप्शन नीचे मिलेगा। इस ऑप्शन पे हम लोग नीचे पीले ऑप्शन पे दोस्तों क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको ढेर सारा दोस्तों नीचे लिखा हुआ मिल जाएगा कि दोस्तों आपका अकाउंट कब बंद होगा, कैसे क्या है, सब कुछ दोस्तों इसमें स्टेप बाय स्टेप लिखा हुआ है। दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं एक से नौ तक लिखा हुआ है और दोस्तों नीचे भी है बहुत सारे फ्यूचर लिखे हुए हैं दोस्तों नीचे, तो आप दोस्तों इसे आराम से पढ़ लीजिएगा। तो दोस्तों मैं पढ़ूंगा तो बहुत दोस्तों वीडियो लंबा हो जाएगा। दोस्तों अगर आपको वीडियो हमारा पसंद आता है तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। ऐसी ही वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। Thanks for watching this video.